Hello everyone, welcome to a class of management Accounting. Our topic is ratio analysis. Today is our lecture number eighteen and sum number thirteen. इसके पहले हमने balance sheet ratio, profit and loss यानी इनकम रेशियो किया और इसके बाद हमारा जो चल रहा है वो Combined Ratio है। तो एग्जाम में मोस्टली Combined Ratio ही पूछते हैं क्योंकि इसमें मिक्स होके आता है। आप Combined Ratio पे ज़्यादा ध्यान दें। प्रीवियस वीडियो आई बटन में चेक कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पे भी चेक करें। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कहता है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन है the detail of financial statement of Asa limited are as follows. Balance sheet है, पी एन एल ट्रेडिंग है, दो हज़ार सत्रह की है। क्वेश्चन है from the above information you are required to calculate the following ratio. छह रेशियो मांगा है उन्होंने। Current ratio, balance sheet ratio है, net profit, P N L ratio यानी Combined Ratio है। कुछ डिटेल डायरेक्ट दिए गए हैं, यहाँ पे वर्टिकल बनाने को नहीं कहा गया है तो विदाउट वर्टिकल हम बना लेंगे, मगर कुछ चीज़ें समझाने इसको समझे। अकाउंट रिसीवेबल, जैसे यहाँ पे अकाउंट रिसीवेबल में दो चीज़ें, डेटर और बिल रिसीवेबल। ओपनिंग भी दिया हुआ है, क्लोजिंग भी दिया हुआ है। इन्वेंट्री स्टॉक है, ओपनिंग भी है, क्लोजिंग भी है। अकाउंट पेएबल में दो चीजें होती हैं, क्रेडिटर और बिल्स पेएबल। यानी मिक्स करके दिया है ओपनिंग और क्लोजिंग। ये फॉर्मूले में लगने वाला है आपको बच्चों। और फिर यहाँ पे आपका इक्विटी शेयर्स है, preference, reserve, P and L, long term यानी बोरोड फंड है, करंट लाइबिलिटी है। फिक्स एसेट्स में डिप्रीशिएशन माइनस करके बताया उन्होंने। फिर आपका मिसलिनियस, ये फिक्टिशियस एसेट्स है, प्रीलिमिनरी एक्सपेंस है, इसको ध्यान देना आपको। फिर नीचे तो डायरेक्टली डिटेल दिया हुआ है, cash credit and total sales है, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड दिया हुआ है। And यहाँ net profit N P A T, net profit after tax है, because देखो इंटरेस्ट और टैक्स ऑलरेडी यहाँ लिखा हुआ है, माइनस किया हुआ है, तो ये जो नेट प्रॉफिट है नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, और इसमें से उन्होंने रिजर्व वगैरह माइनस किया तो रिटेन अर्निंग आया, फाइनल आंसर आपका। तो बच्चों सबसे पहले करंट रेशियो वहां से स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो करंट रेशियो का फॉर्मूला है current assets upon current liability. तो आपको करंट एसेट जो है सारे लेने पड़ेंगे, कहाँ कहाँ से है, अकाउंट रिसीवेबल डेट एट लाख लेना है वो, इन्वेंट्री बारह lakh, cash, expense, advance, income tax, preliminary expense current asset नहीं है। और करंट लायबिलिटी में फिर आपको अकाउंट पेबल से लेके लास्ट तक लेना है, यानी चार एंट्री यहाँ लेनी है। तो eight plus twelve plus two plus fifty plus two fifty और लायबिलिटी में eight one seven three, eight one seven three, सबको प्लस कर लेते हैं बच्चों। तो ट्वेंटी फाइव लाख और नाइनटीन लाख रेशियो आ गया आपका one point three two raise to one.
तो आपने डायरेक्ट करना है अभी। और सेकेंड रेशियो था हमारा net profit ratio, N P A T upon sales into hundred. तो एनपीएटी तो आपका बताया था मैंने, net profit after tax five lakh seventy eight, और सेल्स इंफॉर्मेशन ने टोटल सेल्स लेंगे नाइन्टी लाख, तो five lakh seventy eight divide by ninety into hundred, तो your net profit ratio come to six point four two percent. Third ratio था हमारा रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, इसका formula N P B I T upon capital employed. N P B I T यानी net profit before interest and tax, यानी इसमें इंटरेस्ट और टैक्स माइनस नहीं करना। हमारे पास जो नेट प्रॉफिट है वो नेट प्रॉफिट है आफ्टर इंटरेस्ट एंड टैक्स। तो यहाँ पे सिंपल कैलकुलेशन है, आप ये तीनों को प्लस कर दें, यानी रिवर्स आना है आपको, तो आप ये तीनों को प्लस करें, five seventy eight plus three plus two lakh twenty two, तो आपका net profit before interest tax आ गया ग्यारह लाख। वापस समझाओ, ये रिवर्स टेबल है आपका, एनपीबीआईटी ऊपर आता है, फिर इंटरेस्ट माइनस होता है, फिर टैक्स माइनस होता है, फिर एनपीएटी आता है। तो अभी सिंपली मैंने रिवर्स कर लिया इसको, five seventy eight plus three plus two lakh twenty two, तो it comes to eleven lakh. अब हमें चाहिए कैपिटल एम्प्लॉयड, इसके लिए लगेगी बैलेंस शीट। कैपिटल एम्प्लॉयड में आप कोई भी फॉर्म में कर सकते हैं, तो हम ये वर्टिकल फॉर्म, ये हॉरिजॉन्टल फॉर्म दिया हुआ है, हमें वर्टिकल फॉर्म में करना है। तो मैं लाइबिलिटी साइड से शुरू करता हूं। यहाँ देखो टेबल बनाया मैंने, इक्विटी ट्वेंटी लाख है और रिजर्व उसमें प्लस करते हैं, पीएनएल प्लस करते हैं, और मिसलेनियस अभी बताया था मैंने आपको फिक्टिशियस एसेट है, तो ये फिक्टिशियस एसेट माइनस करें तो इक्विटी शेयर होल्डर फंड आया twenty seven lakh fifty thousand, और फिर उसके अंदर प्रेफरेंस शेयर भी आता है, प्रेफरेंस शेयर कितना है दस लाख है, तो equity plus preference proprietor fund आ गया आपका thirty seven lakh fifty. Second part is borrowed fund. Borrowed fund में दो फिगर है हमारा, लॉन्ग टर्म और पब्लिक डिपॉजिट बारह और छह यानी अठारह लाख, तो थर्टी सेवन प्लस एटीन तो it comes to fifty five lakh fifty thousand. तो कैपिटल एम्प्लॉयड भी आ गया, N P B I T भी आ गया, सिंपली डिवाइड कर देते तो आपका आंसर आता nineteen point eighty two percent. ये वर्टिकल फॉर्म आपको आना जरूरी है बच्चों, तो डायरेक्टली आप कर सकते हैं, पूरा बनाने की जरूरत नहीं है। अगला रेशियो उन्होंने बोला debt service ratio, P B I T upon interest. P B I T तो मैंने बता दिया ग्यारह लाख, और इंटरेस्ट अभी हमने सब में भी देखा था, और अगर नहीं सब में आ, समझ में आ रहा है तो आप देखो ट्वेल्व लाख का ट्वेल्व परसेंट निकाले और सिक्स लाख का थर्टीन परसेंट निकाले, और दोनों प्लस करेंगे it will be two lakh twenty two thousand. और आपको ये क्वेश्चन में भी दिया था बच्चों, क्वेश्चन में आप देखेंगे यहाँ पे interest two lakh twenty two thousand, तो यही फिगर है, आपको लिखना है वहां पे। तो two lakh twenty two thousand आपका इंटरेस्ट है, पीबीआईटी हमने ऑलरेडी निकाला है ग्यारह लाख, तो आपका डेट सर्विस रेशियो आ गया four point nine five percent. Hundred है यहाँ पे लिखा नहीं मैंने, आप हंड्रेड लिख दें। Then the next is stock turnover ratio, cost of goods sold upon average stock. Cost of goods sold कितना था बच्चों हमारे क्वेश्चन में? Cost of goods sold is sixty three lakh, तो सिक्सटी थ्री लाख आपका कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है, अच्छी बात है, मगर एवरेज स्टॉक चाहिए। एवरेज स्टॉक यानी अभी बताया था मैंने opening plus closing divide by two, ये फॉर्मूला है। तो opening plus closing divide by two, nine lakh plus twelve lakh divide by two, it comes to ten lakh fifty. तो अब सिंपली सिक्सटी थ्री लाख को टेन लाख फिफ्टी से डिवाइड करें, ये answer comes to six time. तो पूरा डेटा और पूरा डिटेल समझना है आपको। The next ratio is debtor turnover ratio, credit sales upon debtor plus bill receivable. Basically debtor और बिल रिसीवेबल एक ही फिगर दिया रहता है, मगर ये सब में उन्होंने ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों दिया हुआ है, यानी आपको एवरेज लिखना पड़ेगा। और आपका क्रेडिट सेल्स तो दिया होता ऑलरेडी क्वेश्चन के अंदर। तो पहले हम क्या करते हैं, डेटर का और बिल रिसीवेबल समझे, यानी अकाउंट रिसीवेबल। ये मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, account receivable as a mixture of debtor and bill receivable. और उन्होंने दोनों का ओपनिंग क्लोजिंग दिया हुआ छह लाख और आठ लाख। तो क्रेडिट सेल्स सिक्सटी लाख दिया था और छह और आठ डिवाइड बाय टू करना है आपको। तो six six twelve fourteen fourteen lakh divide by two, it comes to seven lakh. तो sixty lakh divide by seven lakh, answer comes to eight point five seven. तो नॉर्मली ओपनिंग क्लोजिंग नहीं दिया रहता है, तो इसलिए हम लोग डेटर और बिल रिसीवेबल लिखते हैं। ओपनिंग क्लोजिंग दिया है तो फिर आपको एवरेज निकालना पड़ेगा। जैसे ये एवरेज स्टॉक था, ओपनिंग स्टॉक भी है हमारे पास और क्लोजिंग स्टॉक भी था, तो इसलिए हमने एवरेज निकाला। सेम वे रिसीवेबल के लिए भी आपको एवरेज ही निकालना पड़ेगा जब वो ओपनिंग और क्लोजिंग दे रहा है, तो ये चीज पे आपको ध्यान देना है। The next ratio is credit turnover ratio, credit purchase upon creditor plus bills payable. Same फंडा लगेगा आप। क्रेडिट परचेज आपको क्वेश्चन में नहीं दिया था, वो आपको ढूंढना पड़ेगा। कैसे ढूंढेंगे बच्चों, फॉर्मेट याद रखें। ओपनिंग स्टॉक, ये फॉर्मूला कंज्यूम वाला फॉर्मूला यूज कर रहे हैं, तो ओपनिंग स्टॉक तो ऑलरेडी दिया नाइन लाख प्लस परचेज, ये हमारा बैलेंसिंग फिगर होगा यहाँ के लिए। ये कंज्यूम का फॉर्मेट है, ये हमने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड से सीखते आ रहे हैं, कंज्यूम कैसे निकालते हैं। Opening stock add purchase less closing stock is equal to consume, यानी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। देखो यहाँ पे भी लिखा है सिक्सटी थ्री लाख, तो ये दिया हुआ है आपको सिक्सटी थ्री लाख।
तो आपको अब क्या करना है, सिंपली रिवर्स जाना है, और रिवर्स जब भी जाते हैं तो साइन बदलना पड़ता है। तो रिवर्स जा रहे हैं तो sixty three plus twelve comes to seventy five lakh, और यहाँ पे ऐड होके ये आने वाला है, यानी रिवर्स जा रहे हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, माइनस। तो seventy five lakh minus nine lakh, it comes to sixty six lakh. तो इस तरह से आपको क्रेडिट परचेज का बैलेंसिंग फिगर मिलेगा। तो ये कंज्यूम वाला फॉर्मेट है, इसको याद रखें, वर्टिकल फॉर्मेट है बच्चों, सब चीज आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। एनी how credit purchase आ चुका है सिक्सटी सिक्स लाख, और क्रेडिटर बिल्स पेबल के लिए क्वेश्चन ले लेते हैं, यानी account payable is a mixture of creditor and bills payable. Again यहाँ पे देखो ओपनिंग और क्लोजिंग दिया हुआ है, तो यानी एवरेज का फंडा लगेगा, नाइन प्लस एट यानी seventeen lakh divide by two करना पड़ेगा। तो सिक्सटी सिक्स लाख यहां से आया, नाइन और एट आ गया सेवनटीन लाख, और डिवाइड बाय टू करेंगे तो it will be eight lakh fifty. तो seventeen lakh divide by two eight lakh fifty. अब दोनों को सिंपली डिवाइड करें तो आपका आंसर है सेवन पॉइंट सिक्स टाइम। तो बच्चों इस तरह से हमारा Combined Ratio भी मुकम्मल किया हमने। होप सो यहां तक कोई डाउट नहीं है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे। Thank you, thank you for watching the video. God bless you.